दोस्तों, स्वागत है आपका series learn finance and accounts के एक और वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट analysis यानी कि CVP analysis के बारे में। कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट analysis को कॉस्ट accounting में इस्तेमाल किया जाता है और इसका इस्तेमाल इसलिए होता है क्योंकि कंपनीज चाहती हैं, देखना चाहती हैं कि उनके fixedcost और variablecost यानी कि टोटल कॉस्ट से और उनके सेल्स वॉल्यूम से उनके प्रॉफिट के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा। तो इस इम्पैक्ट को देखा जाता है कॉस्ट को चेंज करके और वॉल्यूम को चेंज करके operating प्रॉफिट के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ रहा है। तो कंपनीज इसलिए चाहती हैं कॉस्ट वॉल्यूम analysis का इस्तेमाल करना ताकि वो देख सकें कि उनको कितने यूनिट्स प्रोड्यूस करें, करने पड़ेंगे या मैन्युफैक्चर करने पड़ेंगे और बेचने पड़ेंगे यानी कि सेल करने पड़ेंगे ताकि उनका breakevenpoint हासिल हो। इस breakevenpoint से उनके जितने भी कॉस्ट हैं वो सारे कवर हो जाएंगे और उनको कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिलेगा। तो कॉस्ट वॉल्यूम analysis को, CVP analysis को ब्रेक इवन analysis भी बोला जाता है। तो breakevenpoint क्या पॉइंट है? ये वो वाला पॉइंट है जहां पे किसी कंपनी को, किसी मैन्युफैक्चरिंग या ट्रेडिंग कंपनी को ये पता लग जाए कि उसको कितने यूनिट्स बनाने पड़ेंगे और बेचने पड़ेंगे ताकि उसकी पूरी की पूरी कॉस्ट को कवर किया जा सके। तो breakevenpoint क्या है? It is a point of no profit no loss, यानी कि इस पॉइंट पे कोई प्रॉफिट नहीं है और कोई लॉस नहीं है कंपनी को। तो breakevenpoint को हासिल करने के लिए कंपनी को इतने यूनिट्स बनाने और सेल करने पड़ेंगे ताकि उसकी टोटल सेल्स और उसकी टोटल कॉस्ट बराबर हो जाए। तो breakevenpoint पे कंट्रीब्यूशन जो है वो fixedcost के इक्वल होती है। दूसरे शब्दों में हम क्या कह सकते हैं कि breakevenpoint वो पॉइंट है जहां पे टोटल salesrevenue और टोटल कॉस्ट बराबर होंगी, which means T R is equal to T C. T R मतलब कि टोटल रेवेन्यू और टी सी मतलब टोटल कॉस्ट, ये दोनों की दोनों बराबर होंगी। तो इसको समझने के लिए, इसको जानने के लिए हम एक चार्ट का इस्तेमाल करते हैं, इसे कहेंगे ब्रेक इवन चार्ट। तो ब्रेक इवन चार्ट क्या है, आप देख सकते हैं जैसे हम कोई भी डायग्राम बनाएंगे उसमें एक एक्स एक्सिस होगा, एक वाई एक्सिस होगा। तो एक्स एक्सिस ओ से शुरू हो रहा है और इस पे हम प्लॉट करेंगे number of units. Number of units को लिखा जाएगा एक्स एक्सिस पे और वाई एक्सिस पे ओ वाई यानी कि वाई एक्सिस पे हम लिखेंगे टोटल कॉस्ट और रेवेन्यू। जितनी भी हमारी कॉस्ट है या जितने भी हमारे रेवेन्यू हैं उसको वाई एक्सिस पे प्लॉट किया जाएगा।
एक्स एक्सिस पे क्या प्लॉट होगा? यूनिट्स, नंबर ऑफ यूनिट्स यानी कि क्वांटिटी, और वाई एक्सिस पे प्लॉट होगा कॉस्ट और रेवेन्यू। तो हम इसके सबसे पहले क्या बनाएंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे जो है fixedcost. अब fixedcost जैसे कि आप जानते हैं वो स्ट्रेट लाइन होगी। Fixed cost is a straight line. Straight line क्यों होगी? क्योंकि fixedcost हमेशा सेम रहती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, वो सोचती है हम एक फैक्ट्री खरीद लेते हैं या हम दुकान खरीद लेते हैं और उस दुकान में हम अपना बिजनेस शुरू करेंगे, तो वो दुकान खरीद लेते हैं या किराए पे ले लेते हैं। तो वो दुकान में बिजनेस करें या ना करें, उनकी fixedcost सेम रहेगी, उनको किराया तो देना पड़ेगा। तो ये किराया क्या है? ये है fixedcost जो सेम रहेगी। वो उस दुकान में अपना बिजनेस करें या ना करें, नंबर ऑफ यूनिट्स चाहे एक बनाए, चाहे पचास बनाए, चाहे सौ बनाए, उनकी fixedcost सेम की सेम रहेगी। यानी कि fixed cost is a straight line और it is a parallel line to O X. और उसके बाद हम देखते हैं variablecost. अब variablecost, वेरिएबल को कॉस्ट इस तरह की कॉस्ट है जो नंबर ऑफ यूनिट्स के साथ चेंज होती रहती है। जैसे वो मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन ने एक यूनिट बनाया तो उनको दस रुपये लगे, उन्होंने दो यूनिट बनाए तो उनको बीस रुपये लगे, तीन यूनिट बनाए तो तीस रुपये लगे। तो ये क्या है, जीरो से शुरू होके अगर कोई यूनिट नहीं बनाया तो जीरो कॉस्ट। तो ये कॉस्ट जीरो से शुरू होके अपवर्ड स्लोपिंग लाइन होगी, ये बढ़ती जाएगी, ये बढ़ती जाएगी, ये वाली कॉस्ट बढ़ती जाएगी। अब हम देखते हैं टोटल कॉस्ट को कैसे प्लॉट करेंगे। अब total cost is fixed cost plus variable cost, यानी कि fixedcost तो सेम है, वो तो लगेगी लगेगी, चाहे हम यूनिट्स बना रहे हैं चाहे नहीं बना रहे। तो ये कहाँ से शुरू होगी, ये इस पॉइंट से शुरू होगी। तो इस पॉइंट से हमारी टोटल कॉस्ट बढ़ रही है, टोटल कॉस्ट बढ़ती जाएगी। It is equal to fixed cost plus variable cost. अब हम देखते हैं टोटल सेल्स, हम बेच, बेच क्या रहे हैं और बेचने पे हमें क्या इनकम मिल रही है, रेवेन्यू कितना मिल रहा है बेचने पे। तो अगर हम कोई यूनिट नहीं बेचते तो हमें कुछ नहीं मिलेगा, अगर हम एक यूनिट बेचते हैं तो ये बढ़ेगा, दो यूनिट बेचते हैं तो और बढ़ेगी, टोटल salesrevenue हमारा और बढ़ेगा। तो ये बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा with the increase in number of units. जैसे जैसे क्वांटिटी बढ़ेगी तैसे तैसे टोटल salesrevenue हमारा बढ़ता जाएगा। यानी कि ये ओ से शुरू होके यहाँ तक, ये लाइन यहाँ तक पहुंच रही है।
तो ये लाइन कौन सी थी हमारी? टोटल कॉस्ट, और ये लाइन कौन सी है हमारी? Total salesrevenue. और ये दो लाइनें जहां पे मिलेंगी, जहां पे इंटरसेक्ट करेंगी, ये कौन सा पॉइंट होगा? ये पॉइंट होगा जहां पे total cost is equal to total revenue. हमने देखा था ना, total cost is equal to total revenue, ये क्या है? ये है breakevenpoint. Total revenue और टोटल कॉस्ट जब बराबर होती हैं तो उस पॉइंट को क्या बोला जाता है? Breakevenpoint. तो ये वाला पॉइंट हमारा breakevenpoint है। This point is break even point because here इस पॉइंट पे टोटल कॉस्ट और टोटल salesrevenue बराबर हो जाएंगे। तो इसके ऊपर जितना भी पोर्शन है, ये दो लाइनों के बीच इसके ऊपर जितना भी पोर्शन है ये तो हमारा प्रॉफिट है, और इसके नीचे जितना भी पोर्शन है ये हमारा लॉस है। लॉस क्यों है? क्योंकि हमारी कॉस्ट ज़्यादा है और हमारा salesrevenue कम है उसके कंपैरिजन में। ये वाला पॉइंट होगा breakevenpoint, यानी कि इस पॉइंट breakevenpoint से हम अगर एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये हमें मिलेगा नंबर ऑफ यूनिट्स। ये क्या है? ये कम से कम यूनिट्स हैं जो हमें बेचने पड़ेंगे, मैन्युफैक्चर करके बेचने पड़ेंगे टू अचीव, किस लिए बेचने पड़ेंगे? ताकि हमारी total cost total salesrevenue के बराबर हो जाए। ये तो हम हमारे नंबर ऑफ यूनिट्स हैं जो हमें बेचने होंगे, जो हमें मैन्युफैक्चर करके बेचने होंगे breakevenpoint को हासिल करने के लिए। और उसकी प्राइस कितनी रखेंगे? उसकी प्राइस रखेंगे ओ से लेके यहाँ तक, ये पॉइंट होगा जहां पे हम प्राइस उसकी रखेंगे ताकि हमारी टोटल कॉस्ट और टोटल salesrevenue बराबर हो जाएं। तो और एक हम यहाँ पे एक एंगल देखेंगे, इस एंगल को बोला जाता है angle of incidence. Angle of incidence, ये हमारा जो ए है ये है हमारा लॉस। अगर हम नंबर ऑफ यूनिट्स कम बेच रहे हैं या उसको कम रेट पे बेच रहे हैं तो ये हमारा लॉस है, और बी पोर्शन है हमारा प्रॉफिट। तो this was break even chart, ये था breakeven चार्ट। और breakeven चार्ट से हम ये जान सकते हैं कि हमें कितने यूनिट्स मैन्युफैक्चर करके बेचने पड़ेंगे ताकि हम नो प्रॉफिट नो लॉस का पॉइंट को अचीव कर लें।
सो, स्टेप्स क्या हैं कंस्ट्रक्शन के? अगर ये चार्ट हमें बनाना हो तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक्स एक्सिस को बनाएंगे। सबसे पहले हम एक्स एक्सिस को बनाएंगे जिस, जिस पे number of quantity, number of units लिखे जाएंगे। फिर हम वाई एक्सिस को बनाएंगे जहाँ पे कॉस्ट और रेवेन्यू लिखा जाएगा। फिर हम तीन वेरिएबल लाइंस बनाएंगे। एक लाइन है fixedcost की लाइन, एक लाइन है टोटल कॉस्ट की लाइन और तीसरी लाइन है सेल्स की लाइन। आप देख रहे हैं ये fixedcost की लाइन है, ये टोटल कॉस्ट की लाइन है और ये सेल्स की लाइन है। ये तीन लाइनें बना लेंगे। उसके बाद हम पॉइंट उसको फाइंड करेंगे जहां पे दोनों लाइंस इंटरसेक्ट कर रही हों, टोटल कॉस्ट और टोटल salesrevenue की लाइन इंटरसेक्ट कर रही हों। इस पॉइंट को बोला जाएगा breakevenpoint. और इस breakevenpoint से हम एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे एक्स एक्सिस पे, जिसको हम बोलेंगे नंबर ऑफ यूनिट्स जो हमें बेचने पड़ेंगे। जैसे ये लाइन, ये है नंबर ऑफ यूनिट्स जो हमें बेचने पड़ेंगे टू अचीव, ताकि हमें breakevenpoint मिल सके। और कितने अमाउंट पे बेचेंगे, ये प्राइस पे बेचेंगे, ये प्राइस पे बेचेंगे, इतने प्राइस पे बेचेंगे इस लाइन तक। तो इसका फॉर्मूला क्या है, breakeven सेल्स का फॉर्मूला क्या है? इसका फॉर्मूला है fixedcost divided by contribution margin. Fixed cost को जब हम डिवाइड करेंगे कंट्रीब्यूशन मार्जिन से तो हमें breakeven सेल्स मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये तो था costvolumeprofit analysis यानी कि CVP analysis, जिसको बोला जाता है breakeven analysis. इसके बारे में वीडियो, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक का बटन प्रेस कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिल सकें और आप डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के बारे में जान सकें जिनके बारे में हम वीडियो बना रहे होंगे। आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। हम मिलेंगे एक और वीडियो में किसी और टॉपिक को डिस्कस करने के लिए। टिल then bye और टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।